सीताबर्डी मेन रोड के अवैध हॉकरों को हटाने के लिए शुक्रवार को रात मनपा व पुलिस अधिकारियों ने दोबारा मार्किंग की थी, लेकिन दूसरे ही दिन हॉकरों ने बेतरतीब तरीके से इस रोड पर कब्जा कर लिया। अधिकारियों की मार्किंग सिर्फ कागजों पर ही रह गई है। आश्चर्य की बात यह है कि एक रात पहले जब हॉकरों को दुकानें लगाने के लिए पीले, नीले और लाल रंग की मार्किंग कर जगह निश्चित की गई और शनिवार को उसका खुलकर उल्लंघन किया गया, तो न मनपा के अधिकारियों और न ही पुलिस ने कोई कार्रवाई की। इससे तो लगता है कि अफसर इस रोड की समस्या के निराकरण की बजाय सिर्फ लीपापोती करने में ही लगे हैं और टाइम पास किया जा रहा है। इस रोड को भगवान भरोसे छोड़ दिया गया है। होना तो यह चाहिए था कि शुक्रवार को की गई मार्किंग स्थल पर ही हॉकरों को दुकानें लगानी थी, लेकिन किसी ने नियम का पालन ही नहीं किया। हाईकोर्ट के आदेश के चलते बर्डी मेन रोड पर हॉकरों के लिए पीले, नीले और लाल रंग के पट्टे लगाए गए थे। पीले और नीले पट्टे तक ही उन्हें अपनी दुकानें लगानी थी। लाल पट्टे के बाहर हॉकर अपनी दुकान नहीं लगा सकते थे, लेकिन इसका उल्लंघन शुरू हो गया था। जानकारी के अनुसार मेन रोड पर कई गलियां दोनों साइड में हैं। यहाँ मोड़ों पर और दुकानों के सामने भी हॉकर अपना ठिया लगा रहे थे। इन जगहों पर पहले से चिन्हांकित पट्टों को हटाने के लिए गुरुवार को हॉकर्स यूनियन के पदाधिकारियों से अधिकारियों ने चर्चा की थी। सहमति बनने पर ही शुक्रवार को नए सिरे से मार्किंग की गई थी और यह निर्देशित किया गया था कि अनुशासित तरीके से हॉकर अपनी दुकानें लगाएंगे। nagpur से INBCN NEWS के लिए राजकुमार मोहड़ की रिपोर्ट।